पूरे देश भर में उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा शिक्षक देने वाला राज्य बन रहा है। ये मैं नहीं, राज्य सरकार दावा कर रही है। दिनांक 23 जून 2023 को शाम के पाँच बज के चालीस मिनट पे माननीय मुख्यमंत्री कार्यालय के द्वारा ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ये ट्वीट किया गया है। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, उत्तर प्रदेश देश का सबसे अधिक शिक्षक प्रदान करने वाला राज्य रहा है। विद्यालय खोलना हमारे यहाँ पवित्र काम माना जाता है। महामना मदन मोहन मालवीय जी, बाबा राघव दास जी, महंत दिग्विजयनाथ जी जैसे महापुरुषों ने शिक्षण को पवित्र कार्य मानते हुए बड़े-बड़े शिक्षण संस्थानों का निर्माण कराया। प्रदेश को शिक्षा के हब के रूप में स्थापित करना होगा। किसी भी मुद्दे का केवल एक पक्ष सामने रखना दूसरे पक्ष को छुपाने के बराबर होता है। किसी भी राज्य में जो शिक्षक भर्ती कंडक्ट कराई जाती है या फिर जो शिक्षकों के लिए विज्ञापन जारी किया जाता है वो आरटीई मानक के अनुसार ही किया जाता है। पूरे देश भर में आरटीई एक्ट 2009 प्रभावी है और उसी के मानक के हिसाब से 30 छात्रों पर एक शिक्षक की जरूरत पड़ती है। यानी जिस राज्य में जितनी जनसंख्या, जितना बच्चों की संख्या, उसी के आधार पर शिक्षक भर्ती या फिर शिक्षक एक तरीके से हायरिंग होती है। तो यहाँ पर अगर आप उत्तर प्रदेश की जनसंख्या देखेंगे तो पूरे देश भर में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। 2011 की जनगणना के अनुसार लगभग 19 करोड़ अंठानवे लाख यहाँ की जनसंख्या थी, जो कि 2023 में एस्टिमेटेड है, यानी कि इतना लगभग हो सकता है तेईस करोड़ छप्पन लाख, तेईस करोड़ छप्पन लाख उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है और पूरे देश भर में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य है। इसके बाद दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र आता है। अब चूंकि जनसंख्या ज़्यादा है इसलिए यहाँ पर विद्यालय की संख्या भी ज़्यादा होगी और विद्यालय की संख्या ज़्यादा होगी तो उसी के हिसाब से टीचर्स की संख्या भी ज़्यादा होगी। आप लिस्ट देख पा रहे होंगे कि उत्तर प्रदेश में जो यूनियन टेरिटरी है और जो अलग-अलग राज्य हैं उसमें कितने विद्यालय हैं, नंबर ऑफ स्कूल की संख्या देख सकते हैं। अंडमान एंड निकोबार में प्राइवेट और सरकारी मिलाकर के 414 स्कूल हैं। इसी प्रकार से आंध्र प्रदेश में देख पा रहे होंगे बासठ हज़ार सात सौ दो है। इसी प्रकार से स्टेट वाइज आप सभी आंकड़ा देख सकते हैं। और अगर आप उत्तर प्रदेश की बात करें तो 34वें नंबर पर आप देख पा रहे होंगे उत्तर प्रदेश में जो सरकारी और प्राइमरी स्कूलों को मिलाकर के इनकी संख्या है दो लाख पचपन हज़ार नौ सौ उनहत्तर, जिसमें से परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों की संख्या लगभग एक लाख के आसपास बताई जाती है। तो अब आप खुद सोचिए, जब यहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा है, विद्यालय ज़्यादा है, तो शिक्षक तो ज़्यादा होंगे ही होंगे। जहां 27 तारीख को उत्तर प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती पर फैसले के लिए एक बैठक होना प्रस्तावित है, उसी के क्रम में लगातार दो दिन से सीएम कार्यालय के माध्यम से इस प्रकार के ट्वीट आ रहे हैं। कल के डेट में ट्वीट किया गया था कि जो शिक्षकों की कमी है उसको ऑनलाइन मोड में अभ्यर्थियों को टीचिंग कराया जाए, और आज का ट्वीट यह है कि उत्तर प्रदेश देश में सबसे ज़्यादा शिक्षक देने वाला राज्य रहा है। इन सबको लेकर के क्या ये एक मनोवैज्ञानिक स्थिति बनाई जा रही है ताकि 27 तारीख को अचानक से इस प्रकार का फैसला ना आ जाए जिससे बच्चे शॉक्ड हो जाएं कि आखिर कुछ पॉजिटिव देखने को क्यों नहीं मिला।
इस पूरे मामले को आप किस नज़रिए से देखते हैं, कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।